नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए इस वीडियो में हम पृष्ठ तनाव तथा पृष्ठ ऊर्जा पर आधारित कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं। शुरुआत हम करेंगे इस न्यूमेरिकल से जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। आइए इसे यहाँ पर पढ़ते हैं। पानी पर तैरती हुई एक सुई की लंबाई 2.5 सेंटीमीटर है। सुई को पानी के तल से ऊपर उठाने के लिए सुई के भार के अतिरिक्त कम से कम कितना बल लगाना होगा? तो हमें यहाँ पर क्या फाइंड आउट करना है? यहाँ पर हमें बल फाइंड आउट करना है और हमें यहाँ पर पृष्ठ तनाव 7.2 न्यूटन पर सेंटीमीटर दिया गया है। अब चलिए जो ये हमें घटना दी गई है इसे हम इमेजिन करते हैं। तो मान लीजिए पानी पर कोई सुई तैर रही है, तो वहां पर सुई के दोनों ओर पानी का पृष्ठ है। अतः इसका मतलब क्या हुआ कि पानी के पृष्ठ के सुई के साथ जो संपर्क की प्रभावी लंबाई है वो जो ये लंबाई दी गई है इसके दुगना होगी, यानी कि ये 2.5 सेंटीमीटर है तो प्रभावी लंबाई 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर जो पृष्ठ तनाव है वो हमें कितना दिया गया है? वो हमें दिया गया है 7.2 न्यूटन पर सेंटीमीटर। अब हमें यहाँ पर निकालना क्या था? हमें निकालना था बल। तो सबसे पहले जो यहाँ पर ये पृष्ठ तनाव दिया गया है हम इसका सूत्र लिख लेंगे। तो इसका सूत्र होता है F अपॉन L। मान लेते हैं कि जो प्रभावी लंबाई है उसे हम L से प्रदर्शित कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर हम जो भी वैल्यूज हमें पता है वो रख देते हैं। तो T की जगह क्या आ जाएगा? T की जगह आ जाएगा 7.2 इज इक्वल टू, यहाँ पर F हमें नहीं पता है तो F ऐसे आ जाएगा, अपॉन L हमें पता है 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर 5 आ जाएगा। क्या इतना समझ में आया? तो यहां से क्या हम F निकाल सकते हैं?
तो यहाँ से F आ जाएगा 7.2 इंटू फाइव, यानी कि ये कितना आ जाएगा? 36 न्यूटन। तो फाइनली हमारा आंसर ये है, यानी कि सुई को पानी के तल से ऊपर उठाने के लिए सुई के भार के अतिरिक्त हमें कम से कम कितना बल लगाना होगा? तो हमें कम से कम यहाँ पर 36 न्यूटन बल लगाना होगा। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वाला न्यूमेरिकल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने दूसरे न्यूमेरिकल पर। इस न्यूमेरिकल में हमें क्या दिया गया है? एक तार के आयताकार छल्ले पर फोर क्रॉस फोर सेंटीमीटर की साबुन की फ़िल्म बनी है। यदि फ़िल्म का आकार फोर बाय फाइव सेंटीमीटर कर दिया जाए तो इस क्रिया में किए गए कार्य की गणना कीजिए। तो हमें यहाँ पर क्या निकालना है? यहाँ पर हमें किया गया कार्य निकालना है जब हमने जो ये उसका पहले डायमेंशंस थी, किसकी? आयताकार छल्ले की, और उसे हमने ये कर दिया, यानी हमने चेंज कर दिया। तो इस यानी इस बदलाव में जो हमारे द्वारा किया गया कार्य है, हमें उसकी गणना करनी है और हमें साबुन के घोल का पृष्ठ तनाव दिया गया है और ये है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू न्यूटन पर मीटर। क्या इतना समझ में आया? तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो हमें कार्य निकालना है उसी का सूत्र लिख लेते हैं और फिर उसी के अनुसार हम आगे बढ़ेंगे। तो किया गया कार्य होता है, यहाँ पर आ जाएगा पृष्ठ तनाव यानी टी गुणा डेल ए। अब देखिए, हमें यहाँ पर निकालना है, क्या निकालना है? किया गया कार्य, जिसके लिए हमें टी गिवन है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमें यहाँ पर निकालना होगा क्षेत्रफल में जो बदलाव आ रहा है। तो सबसे पहले जो ओरिजिनली इसकी वो थी डायमेंशंस, उनके अनुसार हम इसका क्या निकालेंगे? प्रारंभिक पृष्ठ क्षेत्रफल निकालेंगे। तो ये क्या आ जाएगा? यहाँ पर हमें डायमेंशंस गिवन है फोर सेंटीमीटर एंड फोर सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल आ जाएगा 16 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्योंकि यहाँ पर जो हमें पृष्ठ तनाव दिया गया है उसकी जो यूनिट है वो न्यूटन पर मीटर है, तो हमारे लिए क्या सही रहेगा? जो ये सेंटीमीटर स्क्वायर है हमें इसे मीटर स्क्वायर बना लेना चाहिए। तो यहाँ पर इसे हम लिख देंगे 16 इंटू टेन की power minus four metre square. तो ये फ़िल्म का प्रारंभिक पृष्ठ क्षेत्रफल हो गया। अब बात करते हैं फ़िल्म के अंतिम पृष्ठ क्षेत्रफल की। तो ये कितना आ जाएगा? यहाँ पर डायमेंशंस हमें पता है फोर सेंटीमीटर बाय फाइव सेंटीमीटर, यानी कि ये हो जाएगा 20 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसे भी हम मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा 20 इंटू टेन की power minus four metre square. अब यदि मुझे पृष्ठ क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है तो मैं क्या करूँगी, इस क्षेत्रफल से ठीक है, इस वाले क्षेत्रफल को माइनस कर दूँगी, है ना, यानी अंतिम पृष्ठ क्षेत्रफल से प्रारंभिक पृष्ठ क्षेत्रफल को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा पृष्ठ क्षेत्रफल में वृद्धि। तो ये आ जाएगा 20 इंटू टेन की पावर माइनस फोर माइनस, ये क्या है, 16 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। अब यहाँ से हम यदि 10 की पावर माइनस फोर कॉमन ले लें, ये देखिए ये कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा 20 माइनस सिक्सटीन, जो कि कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 4 इंटू टेन की power minus four metre square. क्या अभी तक आपको इतना समझ में आ गया? चलिए ठीक है, अब देखिए क्योंकि फिल्म के दो पृष्ठ होते हैं तो फिल्म के पृष्ठ क्षेत्रफल में कुल वृद्धि की यदि मैं बात करूँ तो जितना हमने यहाँ पर निकाला है उसका हम दोगुना कर देंगे, क्योंकि ये क्या है, ये एक पृष्ठ क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है हमने ये निकाला है, परंतु फिल्म के तो दो पृष्ठ हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसे दो से गुणा करना होगा। तो जो हम यहाँ पर डेल ए लिखते हैं, कौन सा डेल ए, ये वाला, ये वाला, यही यहाँ पर ये है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो गुणा, ये आ जाएगा फोर इंटू टेन की power minus four metre square, जो कि सॉल्व करके आ जाएगा एट इंटू टेन की power minus four metre square. तो देखिए हमें यहाँ पर ये क्षेत्रफल मिल गया है और जो पृष्ठ तनाव था वो हमें क्या गिवन था, ये देखिए थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो देखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर जो वर्क होगा वो आ जाएगा, टी की जगह आएगा थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू और डेल ए की जगह आ जाएगा गुणा एट गुणा टेन की पावर माइनस फोर और ये आ जाएगा three into eight twenty four into ten की पावर माइनस सिक्स जूल। तो ये हमने किए गए कार्य का मान ज्ञात कर लिया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अगर इसी तरीके के न्यूमेरिकल दिए जाएँ तो आप उन्हें ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर लेंगे।